नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं civil engineering support. दोस्तों, वैसे तो मैं हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस अपने चैनल पे डालता ही रहता हूं। दोस्तों, आज मैं रास्ते से गुजर रहा था और ये जो हाउस अंडर कंस्ट्रक्शन है, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है दोस्तों, और कुछ गलती पे मेरा नज़र पड़ गया दोस्तों। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इस साइट पे क्या गलती किया जा रहा है और सारा पैसा खर्च करने के बावजूद दोस्तों इनके घर में वो स्ट्रेंथ नहीं आने वाला है जो ये चाहते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं दिखाता हूँ नज़दीक से कि जो column casting हो रहा है उसमें बड़ा गलती हो रहा है दोस्तों, और सॉइल फिलिंग का भी काम जारी है तो उस पर बाद में जाएंगे, पहले तो हम कॉलम को ही देख लेते हैं। क्योंकि जितना भी घर का लोड रहता है दोस्तों वो पहले बीम पे आता है, घर के बीम होते हुए कॉलम के थ्रू दोस्तों ग्राउंड तक जाता है। तो जितना भी लोड कैरिंग स्ट्रक्चर है दोस्तों उसमें कॉलम का अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों अगर बात कर लेते हैं इस कॉलम के साइज़ की, तो इसका कॉलम का साइज़ है नौ बाई नौ का। रिंग की अगर बात कर ली जाए दोस्तों तो सात बाई सात का रिंग बनाया गया है। अब दोस्तों अगर बात कर लें कि इसमें गलती क्या है, तो आप अगर रेनफोर्समेंट को देखेंगे, इसमें जो प्रोवाइड किया हुआ सरिया है दोस्तों उसको अगर देखते हैं तो आपको पता चलेगा। ये देखिए कॉलम का जो विड्थ है और इस साइड का लेंथ है दोस्तों नौ बाई नौ का ही है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब बात कर लेते हैं कि इसमें कितना एम एम का सरिया प्रोवाइड किया जा रहा है। तो इसमें दोस्तों 12 एम एम का 6 सरिया प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर बात कर लेते हैं स्टीरअप की, तो यहाँ पे दोस्तों जो टाई बनाया गया है, जो रिंग बनाया गया है, वो 8 एम एम के सरिया का बनाया गया है। यहाँ तक दोस्तों सब चीज़ सही है, लेकिन अगर आप कॉलम के साइज को देखेंगे तो वो नौ बाई नौ का रखा गया है। नंबर ऑफ बार देखेंगे, स्टील बार देखेंगे तो वो 6 है दोस्तों। दोस्तों अगर आप 6 स्टील बार का यूज कर रहे हैं और आप अगर कॉलम का साइज नौ बाई नौ दे रहे हैं तो ये एक बेवकूफ़ी के समान है दोस्तों, ये आपका पैसा बर्बादी के समान है। आप किस तरह से आपको कम से कम 6 सरिया देना है तो आप इसके लिए नौ बाई बारह का जो कॉलम साइज है उसको एडप्ट कर सकते हैं। नौ बाई बारह का सरिया अगर आप कॉलम बनवाते हैं तो उससे क्या होगा कि आप दोस्तों अपने घर को तीन मंजिला तक बनवा सकते हैं नौ बाई बारह के कॉलम में। दोस्तों नौ बाई नौ का कॉलम में बहुत ज़्यादा अगर टेक्निकली देखा जाए, बहुत से घर तो आपने देखा होगा जो ग्रामीण क्षेत्र में बनाए जाते हैं, बिना कॉलम बिना बीम के भी दोस्तों देखे होंगे कि दो मंजिला तक बन जाता है। लेकिन एक इंजीनियर होने के नाते दोस्तों मैं कभी भी उस तरह के कंस्ट्रक्शन को सजेस्ट नहीं कर सकता हूँ जो टेक्निकली रॉन्ग हो। दोस्तों थोड़ा सा भी अर्थक्वेक आएगा, भूकंप आएगा दोस्तों, तो उस समय क्या होगा कि उस घर को बचाने वाला कोई नहीं रहेगा। जब तक सब सही चल रहा है दोस्तों तब तक घर आपका टिका हुआ रहेगा। लेकिन हमें हर एक कंडीशन को कंपेयर करना चाहिए कि किस कंडीशन में हमारा घर का क्या स्थिति होगा, और वही एक इंजीनियर का काम है कि वो पूरा लोड एनालिसिस करे, साथ ही साथ जो आपका मिट्टी का प्रकार है उसमें सॉइल में कितना लोड बियरिंग कैपेसिटी है, सबको देखते हुए दोस्तों स्ट्रक्चर का डिजाइनिंग किया जाता है। अगर नौ बाई नौ का अगर आपको कॉलम देना है तो आप उस पर दोस्तों दो मंजिला घर भी मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। कम से कम दोस्तों दो मंजिला या तीन मंजिला घर बनवाने की सोच रहे हैं तो आपको छः सरिया देना है और साथ ही साथ अपने कॉलम का जो साइज है उसको कम से कम दोस्तों नौ बाई बारह का रख सकते हैं। इसी तरह के दोस्तों इन्फॉर्मेटिव टिप्स लेने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लग रहा है, आपको लग रहा है कि आपको इससे फ़ायदा हुई है, तो आप दोस्तों अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव को भी इस इन्फॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं, नमस्कार दोस्तों।